हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो उम्मीद करते हैं आप सब सही होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि ए आई यानी कि एयरपोर्ट सर्विस लिमिटेड में एक वैकेंसी आई है, यानी कि इसमें एक इंटरव्यू आपके लिए जाएंगे। इस इंटरव्यू में आपको कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं, इस एप्लीकेशन को किस तरीके से आप फॉर्म फिल करके आपको इंटरव्यू तक लेकर जाना है और कहाँ पे आपको जाना है, कितने एज लिमिट वाले स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्या इसमें एप्लीकेशन फीस रखी गई है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, वो सारी जानकारी आपको आज इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को क्लिक कर दें, ताकि जब भी कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन आए, कोई भी वैकेंसी आए तो आप तक जरूर पहुंच जाए। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देख सकते हैं यहाँ यहाँ पे जो फॉर्मेट है यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म है, इसे आपको फिल करके ही इंटरव्यू में लेकर जाना है। तो हम सबसे पहले आपको दिखाते हैं किस तरीके से आप फॉर्म को फिल करेंगे। तो देख सकते हैं फॉर्मेट ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे लिखा हुआ है। सबसे पहले ऊपर साइड में देखें फॉर ऑफिस यूज ओनली, इसे आपको कुछ भी नहीं करना है, इसे आपको छोड़ देना है, ये ऑफिस इसे यूज़ करेंगे। यहाँ पे जो भी लिखेंगे ऑफिस इसे। तो फॉर्मेट ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म में यहाँ पर देख सकते हैं आपको राइट साइड में देख सकते हैं आपको एक पासपोर्ट साइज का कलर फोटो यहाँ पर आपको लगाना है। पोजीशन अप्लाई फॉर यानी कि आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे, इस पोस्ट का आपको नाम देना है। सिलेक्टेड स्टेशन यानी कि आप कौन से एयरपोर्ट में आप जॉब लेना चाहते हैं उस स्टेशन का यहाँ पे नाम दे दें। अगर आपके पास एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कार्ड है, ठीक है, तो आप यहाँ पे यस करें। यदि आपके पास नहीं है तो यहाँ पे नो कर दें। अगर मान लीजिए आपके पास एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कार्ड अगर है तो आपको इंटरव्यू के समय आपको लेकर जाना पड़ेगा। यहाँ पर full name in block letter यहाँ पर आपको फिल करना है फर्स्ट, उसके बाद मिडिल नेम, उसके बाद सर नेम। यहाँ पर पिताजी का नाम यानी कि फादर नेम आपको फिल करने हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपको डेट ऑफ बर्थ आपके यहाँ पर फिल करने हैं। प्लेस एंड स्टेट बर्थ, यहाँ पे आप अपने स्टेट का यहाँ पे नाम लिख दें। एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस, घर का एड्रेस लिखें। यहाँ पे आप अपने पिन कोड लिखें। स्टेट आपके जो भी हो स्टेट यहाँ पर लिख दें, आप जहाँ से बिलोंग करते हैं। आपको यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर, सही मोबाइल नंबर इंटर करने हैं और यहाँ पे आपको आपके ईमेल आईडी यहाँ पे आपको लिखने हैं। जेंडर यहाँ पर सिलेक्ट कर दें, मेल या फीमेल आप जो भी है यहाँ पर फिल कर लें। मैरिटल स्टेटस में यहाँ पर देख सकते हैं अनमैरिड, मैरिड, डिवोर्स, विडो, ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। इस इस ऑप्शन में आप जो भी है, अगर जिसमें आप यहाँ पे आप जो भी है यहाँ पर क्रॉस का साइन दे दें। नेशनलिटी यहाँ पर इंडियन लिख दें। रिलीजन आपके क्या है वो यहाँ पर लिख दें। मदर टंग आपके क्या है वो लिख दे। पैन नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है। आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं whether S C S T O B C आप कौन से कास्ट के हैं यहाँ पे आपको फिल करना है। यहाँ पर आपको टिक मार्क कर देना है। अगर आप एक सर्विस मैन है तो एक सर्विस मैन में यस करें। अगर आप फ्रेशर है यानी कि एक सर्विस मैन नहीं है तो आप नो करें। अगर आप पुलिस सर्विस में काम करते हैं तो यहाँ पे यस करें, अगर नहीं काम करते हैं तो नो करें। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यस करें, अगर नहीं है तो नो करें।
यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आ, हम आ चुके हैं। टेंथ ट्वेल्थ आपके पास जो भी क्वालिफिकेशन डिटेल्स है, ठीक है, आपको इस सारे डिटेल्स को फिल करना है। मान लीजिए tenth twelve graduation, I T I, M B A या any others computer, post graduate, I T I course जो भी हो आपको इसे फिल करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर देख सकते हैं नेम ऑफ the university, आपको यहाँ पर बोर्ड बोर्ड का नाम लिखना है। Second date, month and year of passing, आप अपने सर्टिफिकेट में चेक कर ले, वहाँ पर सर्टिफिकेट में आपके डेट एंड मंथ सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। ड्यूरेशन, कितने साल के ड्यूरेशन थे यहाँ पर साल लिख दें। परसेंटेज ऑफ मार्क्स, यहाँ पे आप अपने परसेंटेज को लिख दें। इसी तरीके से इस सारे एजुकेशन क्वालिफिकेशन फॉर्म को यहाँ पर डिटेल्स को पूरा अच्छी तरीके से फिल कर लें। उसके बाद नीचे हल्का सा स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आपको लैंग्वेज के बारे में पूछा जाता है, आप कौन से कौन से लैंग्वेज जानते हैं, यहाँ पे आपको दे, देनी पड़ेंगे। English, Hindi, local language, mother tongue, जो भी आप जानते हैं इसे रीड, राइट, स्पीक, ठीक है, यहाँ पे आप दे सकते हैं। इसे अच्छे से फिल कर लें। वर्किंग एक्सपीरियंस में अगर आप कोई जॉब करते हैं, मान लीजिए एयरपोर्ट में अगर जॉब कर चुके हैं, आपके पास कोई कोई भी एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर आप फिल कर लें। यदि आपके पास नहीं है तो यहाँ पे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है आपको। Particulars of driving licence held, अगर आपके पास मान लीजिए ड्राइविंग लाइसेंस है तो यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस के यहाँ पर फॉर्म को अच्छे तरीके से फिल कर लें, बॉक्स को फिल कर लें। यदि आपके पास नहीं है तो इस इस खाली जगह को आप छोड़ सकते हैं। यहाँ पे अगर हम एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको एप्लीकेशन फ़ीस लगेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं name name and address of the issue bank and branch, कौन से ब्रांच से आपने इसे डिमांड ड्राफ्ट को लिया है उस बैंक का यहाँ पे नाम दे, ब्रांच का नाम दे, किस डेट में आपने लिया है उस डेट दें, डिमांड ड्राफ्ट नंबर यहाँ पे फिल कर दें। Relative in relative working in airport, अगर आपके कोई रिलेटिव अगर वर्किंग मतलब काम करते हैं अगर एयरपोर्ट में तो उसका नाम, डेजिग्नेशन, कंपनी, रिलेशनशिप यहाँ पर लिख दें। अगर नहीं है तो यहाँ पर आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन में देख सकते हैं, डिक्लेरेशन में आपको आपके प्लेस आपको देने पड़ेंगे, डेट कौन से डेट में आप फॉर्म फिल कर रहे हैं वो फॉर्म का यहाँ पर डेट दे दें, सिग्नेचर ऑफ एप्लीकेंट यहाँ पर सिग्नेचर कर दें। उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पर देख सकते हैं list of documents copies attach, आप कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स अटैच कर रहे हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पर टिक मार्क का यहाँ पर निशान दे दें। आप जो भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अटैच कर रहे हैं आप अपने एप्लीकेशन फॉर्मेट के साथ। यदि अगर कोई भी ओ बी सी अगर सर्टिफिकेट कैंडिडेट है, यानी कि ओ बी सी सर्टिफिकेट यहाँ पर देख सकते हैं उसके यहाँ पे फॉर्मेट है, इसे भी आप फिल करके आपको लेकर जाने हैं। हमने तो आपको पूरा एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बता बता दिया है किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करने हैं। अब हम आपको लेकर चलते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तरफ। यहाँ पर देख सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी कि यहाँ पर पोस्ट का नाम है कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेशन नेम, स्टेशन नेम में क्या है, कोचिन है, कैलिकट है, कैनोर है, ये स्टेशन नेम है, यानी कि एयरपोर्ट का नाम है। यहाँ पे देख सकते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज देख सकते हैं forty seven, thirty one, fifty यहाँ पर वैकेंसी है। वेन्यू आपके इंटरव्यू कहाँ आपको आपको देने पड़ेंगे यहाँ पर देख सकते हैं, वेन्यू यहाँ पर दिया गया है, उसी वेन्यू में आपको जाना है। जिस जिस दिन का इंटरव्यू है उसी डेट में आपको यहाँ पर जाना है। सारे डॉक्यूमेंट्स को फिल करके साथ में आपको याद रहे कि आपका पासपोर्ट होना चाहिए, आपको पासपोर्ट ओरिजिनल और जेरॉक्स कॉपी भी आपको लेकर जाने हैं। और साथ में एप्लीकेशन फॉर्मेट मैंने जैसा बताया था सेम टू सेम वही प्रोसेस में आपको फॉर्म फिल करने हैं और इस जगह पे जाके आपको इंटरव्यू देने पड़ेंगे। अब हम अगर बात करते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव है, ग्रेजुएट वाले स्टूडेंट इसमें आवेदन कर सकते हैं। तेईस हज़ार छः सौ चालीस रुपये आपको इसमें सैलरी मिलेंगे। और इसमें अपर एज लिमिट के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इसमें अट्ठाईस साल तक स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप ओ बी सी है, एस सी एस टी है तो आप रिलैक्सेशन इसमें मिल जाएंगे। सेकंड नंबर में यहाँ पर देख सकते हैं जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव है, इसमें भी सेम बारह क्लास पास वाले इसमें स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो एज लिमिट कहा गया है इसमें अट्ठाईस ईयर्स तक इसमें एज लिमिट वाले अप टू अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई एस सी है तो तैंतीस ईयर्स होगा आपके, कोई अगर ओ बी सी है तो इकतीस ईयर्स आपके होंगे। इसमें जो आप सैलरी आपको मिलेंगे यहाँ पर देख सकते हैं बीस हज़ार एक सौ तीस रुपये आपको इसमें सैलरी मिलेंगे। साथ में यहाँ पे देख सकते हैं क्वालिफिकेशन में आपको कंप्यूटर मालूम होना चाहिए और इंग्लिश और हिंदी आपको सही से मालूम होने चाहिए। इसमें सेम यहाँ पे देख सकते हैं how to apply में सेम एप्लीकेशन फॉर्मेट को आपको सही से फिल कर लेना है। और यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि मैंने कहा था आपको five hundred rupees application fees demand draft आप बनाने पड़ेंगे। इस तरीके से आप इसे अच्छे से चेक कर लें। इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म एंड डिटेल्स है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से आप चेक कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आए। तो मेरे चैनल में न्यू होंगे तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि कोई भी वैकेंसी आए, चाहे वो प्राइवेट हो या फिर गवर्नमेंट हो, कैसे फॉर्म को आवेदन करना है, किस तरीके से फॉर्म को फिल करना है, वो सारी जानकारी आपको इसी चैनल में मिल जाएंगे।